Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। तो यार जो भी कैट एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि कैट ने करेक्शन विंडो फॉर्म की ओपन कर दी है। तो अब आपके पास ये अपॉर्चुनिटी है कुछ दिनों की कि आपसे अगर कुछ गलतियां हो गई हैं फॉर्म में तो उसको ठीक कर सकते हो, लेकिन इसके ऊपर एक लिमिटेशन लगाई हुई है, क्या-क्या चीजें आप करेक्ट कर सकते हो, हम सब कुछ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट कर सकते हो, हमारे इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन। इसके ऊपर हम डेली बेसिस पे बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्टेंट पोस्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम जाएं I am CAT की वेबसाइट के ऊपर तो उन्होंने यहाँ पे ये ब्लू टैग के अंदर एक चीज़ क्लियरली कर दी है कि आपकी जो एडिटिंग विंडो है वो ओपन हो गई है, लेकिन एडिटिंग विंडो के अंदर इन्होंने एक चीज लिमिट कर दी है कि आप क्या-क्या चीजें चेंज कर सकते हो। सिर्फ आप अपनी photograph, signature and city preference, ये ही तीन चीजें हैं जो आप अपडेट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपकी कोई मिस्टेक आपके एकेडमिक्स के अंदर है या वर्क एक्सपीरियंस के अंदर है या आपकी पर्सनल डिटेल्स के अंदर है, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। सिर्फ इन्हीं तीन चीज़ों को आप अपनी फोटोग्राफ को, सिग्नेचर को और सिटी प्रेफरेंस को कर सकते हो। और इसके लिए जो टाइम विंडो है इन्होंने ट्वेंटी सेवेंथ सितंबर को इन्होंने ओपन करी है करेक्शन विंडो सुबह दस बजे, एंड लास्ट डेट है थर्टीएथ सितंबर शाम में पाँच बजे, यानी कि लगभग तीन दिन के आसपास का इन्होंने आपको टाइम दिया है। ये तीन साढ़े तीन दिनों के अंदर आपको अपनी जो भी करेक्शन इफ एनी करनी है, अगर सब कुछ ठीक है तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपसे गलती हो गई है तो इन तीन चीजों को आप करेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि आपने अपने फॉर्म में लॉगिन किया, तो यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स का कॉलम आप देख सकते हो। पर्सनल डिटेल्स में आप ये देख सकते हो कि यहाँ पे आपकी फोटोग्राफ और सिग्नेचर आ रही है। तो एक बार जाके इसको व्यू कर लो, अगर व्यू करके सही है तो कुछ करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर गलती है यानी कि टेढ़ी आ गई है, छोटी आ गई है, तो आप चेंज कर सकते हो। सिमिलरली विद सिग्नेचर, अगर सिग्नेचर सही आए हैं तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बट अगर सिग्नेचर में गलत आए हैं, ब्लर आए हैं, बहुत छोटे आए हैं, बहुत बड़े आए हैं, तो आप उसको अभी करेक्ट कर सकते हो। थर्टीएथ सितंबर का आपके पास टाइम है। उसी तरह जब आप टेस्ट सिटी पे जाओगे तो टेस्ट सिटी में आप देख सकते हो कि आपके पास सारी सिटीज के ऑप्शंस आ रहे हैं। तो मान लीजिए कुछ ऐसी सिचुएशन है कि आप अपनी प्रेफरेंस वाली सिटी को चेंज करना चाहते हो, तो आपको ये लास्ट एंड फाइनल अपॉर्चुनिटी दी जा रही है कि भाई आप इसको चेंज कर लो, बिकॉज इसके बाद इन फ्यूचर आप चेंज नहीं कर सकते। चाहे आपको सिटी प्रेफरेंस वन मिले, टू मिले, थ्री मिले, फोर मिले, जो भी मिले, इसको आप चेंज नहीं कर सकते। तो जो करना है, अगर आपको ये हिसाब से ये ठीक है तो आपको इसको एज इट इज रहने देना है, और अगर आपको लगता है कि यार आपको चेंज करनी है अपनी टेस्ट सिटी प्रेफरेंस, तो आप इसको अभी कर सकते हो।
इसके अलावा फ्रेंड्स हमने CAT थर्टी डेज की एडवांस वर्कशॉप अपनी लॉन्च कर दी है, जो कि ट्वेल्थ अक्टूबर से स्टार्ट हो रही है और थर्टीन नवंबर तक ये चलने वाली है। इसमें लाइव ऑनलाइन क्लासेस होंगी तीस के तीस दिन, जिसके अंदर हंड्रेड आवर्स से ज़्यादा का लाइव workshops होने वाली है। रोज नाइन टू ट्वेल्व रात में इसकी क्लास होगी, सारे टॉपिक्स कवर्ड होंगे, कंप्लीट ये रिविजन बूट कैंप होने वाला है CAT के लिए। इसके अंदर थर्टी सिक्सटी नाइन्टी सेकेंड्स की हम अप्रोच करने वाले हैं। रिकॉर्डिंग भी मिलेगी अगर आपकी कोई क्लास मिस हो जाती है। इसके अंदर अभी आप अर्ली बर्ड ऑफर में इसको फोर ट्रिपल नाइन में अवेल कर सकते हो। फोर ट्रिपल नाइन में आपकी कंप्लीट एडवांस लेवल की आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी CAT एग्जाम की। और अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हो तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। और इस तरीके से कुछ इसका टाइम टेबल रहने वाला है। फॉर एग्जांपल ट्वेल्थ अक्टूबर से स्टार्ट होगी तो आप देख सकते हो percentages, time and work, miscellaneous, averages, R C one, miscellaneous, LRDI two, इस तरीके से सारे टॉपिक्स रहने वाले हैं। और थर्टींथ नवंबर तक ये चलने वाली है। और इन workshops के बाद आपकी एडवांस लेवल तक की प्रिपरेशन CAT के लिए हो जाएगी। तो अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हो तो लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने डिस्कस कर लिया है कि भाई CAT की करेक्शन विंडो ओपन हो गई है। आप चाहो तो करेक्शन जाके कर सकते हो, और अगर कोई नहीं है तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। और अगर आप एडवांस workshops में एनरोल करना चाहते हो तो वेबसाइट है, हमें आपको यहाँ पे जाके आप एनरोल कर सकते हो। और अगर आपकी कोई भी query है तो आप हमें whatsapp या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot, all the best, God bless you.